तो तीन टीम में फाइनल हो गई है जो कि IPL के प्लेओफ में पहुच गई है चेनी सूपर किंग्स डेली कैपिटल्स और रसीवी की टीम प्लेओफ में पहुच चुकी है लेकिन अभी भी एक स्पोट खाली है और आज इस वीडियो में यही बात करेंगे कि आखिर कौन का यह चोहता स्पॉर्ट आखिर कौन सी टीम होगे इन इचली टीमों में से जो की पहुचने वाली है IPL के प्लेओफ में हर टीम के बारे में बात करेंगे पूरा अनलिसिस करेंगे और फाइनल वर्डिक्ट दूंगा था इन तक वीडियो को जरूरू देगे दूसां में ब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करकर भाई बैल आइकन भी तेबल है दोस्तों टेबल आपको मेरे साब से क्लेरली देख पा रहे होंगे कल आर्सीवी की टीम जीट गई थी और आर्सीवी की टीम में अब वो तीसी टीम बन गई है जो कि कॉलिफाइए कर गया है पं सब्सक्राइब करें तो इसी वीडियो में बने रहे ना एंड तक बताऊंगा उससे पहले बता दूं भाई आप अपनी स्क्रीन पर स्क्रीन शॉट देख पा रहे होंगे कल हमने वीवेस लक्ष्मन की टीम को दोनों मैचों में अच्छी तरह अरा दिया था और इसलिए वह बोलता हूं कि हर रोज हम कोशिश करते हैं हर रोज कोशिश होती है जीतने की और जीतते भी है तो आप भी देर मत कीचिए मैंने नीचे डिस्कुशन का लिए डाल दीए बड़ा पर जैसे ही आप डाउनोड करेंगे दोस्तों आपको पंदरा सो रुपे फ्री में मिल जाए एक चीज़ और है दोस्तों की टेबल पर टीम है कहीं भी हो आप हर मैच में हर टीम के साथ और खिल सकते हैं टीम मना सकते हैं अपनी और भाई तीम गुना से लेकर पाच गुना कैश जी सकते हैं वीवीएस को हरागर जैसा कि कल स्क्रीन शॉट आप देख पा रहोंगे मैंन खोलिए माइलेवन सरकल अब को अब आउनट कीज़ें दोस्तों अब टेबल की तरफ चलते हैं तो यहां पर दोस्तों तीन टीम है आप देख पार होंगे चेने दिल्ली आर्सी भी कौलिफाइब कर चुकी है अब कौन-कौन सी टीम में दावेदारी कर रही हैं किसके चांस पड़ेगा कि मुंबई ने बारा मैचस के लिए हैं पाच जीते हैं साथ आरे हैं दस पॉइंट से इनके इनका ने बहुत खराब है मतला मुंबई इंडियंस को आने वाले मैचस जो है वो जीतना पड़ेगा ही बड़े-बड़े अंतरों से जीतना पड़ेगा दो मैचस है बहुत कम चांसे से हम बोल सकते हैं दस बीस परसेंट वह मुंबई इंडियंस की टीम है बहुत सारे लोग ऐसा रेच की बोल रहे थे तो वह बाहर हो चुका है आगे बढ़ते हैं दूसरी टीम जो की दोड़ में है वो है राजिस्थार लॉयल्स की टीम सेम गड़े थे है इनके द razón ही इन्हों दी इनन rapidement 20 नहीं फटोला सा बैटर है तो इनके लिए भी परशंट ही चांस ज्यादा चांस नहीं अपले आफ में पा नत जीतना है मैचस बचे हुए दोनों मैचस जीतना है बड़े अंतरों से जीतना है अब राजिसान ये कर पाई गया नहीं मुझे नहीं पता अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बता लीजिए तीसरी टीम दोगे दोस्तों इस समय दौर में है जिनके चांसस थोड़े से लेना वह कम है हमें थोड़ी सी टंग फोगर मेरे से गलती से निकल गया थोड़ा समझी यह आप पंजाब के चांसिस कम है क्यों कम है क्यों कर थे पार जरूर रहा है पर मैचसे बचा हुआ है पंजाब के पस माँका है तो पंजाब के पास मौका ही नहीं पचा हुआ पंजाब के पास अगर बहुत अच्छा क्रिकेट भी खेले तो टोटल बारा अंग होंगे और शायद इस बाल जो क्वालिफिकेशन हो रहा है वह 14 पॉइंट्स का क्वालिफिकेशन होने बाला है पॉइकोज तीम्स है रिमेनिंग मैच जाए जाएगा मंबई दो जी जीदिया कॉलिफिकर बहुत कम है तो अगर पर देखे पंजाब नमच पार जरूरे चंस राजिस्थान और माई से भी पंजाब के आप कम बचे हुँ है चौती टीम जिनके इस पूरे टेबल पर चौती टीम क्याने ना की प्लेओफ में पहुंचने वादी वो बन सकती है चांसे सिनके सबसे ज्यादा है वो केके आर की टीम है वाई केके आर ने इस समय एक तरह से हमें बोल सकते हैं खूटा गार दिया और अब ज्यादा बस कुछ करने की देर नहीं है क्योंकि तेरा में इतना बहतर है कि इन्हें फिर वहां से कोई हिला नहीं पाएगा तो मेरे हिसाब से तो पचास साथ सतर परसेंट चांसे केके आर के ही हैं कि वह कौलिफाय करेंगी तो तीन टीम हो चुकी है आरसीदी के पास क्योंकि खराब ने ट्र तो टॉप टू में जाने का मौका नहीं मिलेगा ठॉप टू में छेने दिली ही अमूमन रहेगी चांसर आरसीदी नंबर तीन और के के आर की तीम आई थिंक की वह चौती टीम होगी जो कि शायद आने वाले 6-7 दिनों पता लगेगा बट आई थिंक की के क्यार वह चौती होगी जो की प्ले आफ में पहुचेगी यह पूरा गड़ित था दोस्तों आपको मेरी टीम कैसे मिल सकती रोज भी एस की खिलाब खेल ले के लिए तो आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों गूगल पर जाएए दर यह सच कीजिए पहली लिंक क्लिक कीजिए आप मेरा ओफ पर अपना अकांट जरू बनाएए दिस्कुशन का अउट बाक्स है मैंने लिंक के डाल दिये नीचे और चैनल को सब्सक्राइब करका बेल आइकन दबाएए